अच्छा जी, अब हम एक कदम और आगे बढ़ाते हैं फैमिली बिजनेस को समझने के लिए, और हम ये देखते हैं कि जो फैमिली बिजनेसेस होते हैं उनके टिपिकली क्या एडवांटेजेस होते हैं। यानी क्यों ना मैं अपना बिजनेस स्क्रैच से शुरू कर लूं, क्यों ना मैं कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस खरीद लूं, क्यों ना कोई फ्रेंचाइज ले लूं, क्यों अपने फैमिली बिजनेस को ज्वाइन करूं। तो यहाँ पर कुछ एडवांटेजेस हैं जो कि हमारे सामने होते हैं और इन एडवांटेजेस की बुनियाद पर ये एक हद तक रिकमेंड किया जाता है कि आप अपने फैमिली बिजनेस को ज्वाइन करें। मैं मिसाल के तौर पर ये कौन कौन से हैं। पहली चीज़ तो ये है कि कारोबार, आप सब लोग जानते हैं कि ज़िंदगी की तरह जो कारोबार का सफ़र होता है वो भी स्मूथ नहीं होता है। कारोबार में हमेशा आपको स्मूथनेस नहीं मिलती है, बल्कि कहा यह जाता है कि जैसे ज़िंदगी एक बम्पी रोड होती है जिसके ऊपर आपको उतार चढ़ाव आते रहते हैं, इसी तरह से बिजनेस की ज़िंदगी में भी उतार चढ़ाव आते हैं। अगर अच्छे वक्त आते हैं तो बहुत चैलेंजिंग वक्त भी आ जाते हैं। अब जब चैलेंजिंग वक्त आते हैं ना किसी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, ख़ास तौर पर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, तो एक खदशा पैदा होता है कि वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगी। डिसइंटीग्रेट का मतलब यह है कि चैलेंजिंग पीरियड है, टफ टाइम है, लोगों को फाइनेंशियली भी और दूसरी टर्म्स में भी अपने बेनिफिट्स को रोकना पड़ेगा, कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो आमतौर पे जनरल ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर लोग कहते हैं कि यार ये बिजनेस तो अब स्लम्प में जा रहा है, बेहतर है कि हम अपने लिए बेहतर अपॉर्चुनिटी ढूंढ लें। तो बिजनेस की डिसइंटीग्रेशन शुरू हो जाती है। अब फैमिली बिजनेस में जब टफ टाइम आता है तो वहां चूंकि फैमिली मेंबर्स होते हैं, उनके दरमियान जो रिलेशनशिप होता है, जो रिश्ता होता है, वो इस कारोबार से बड़ा होता है, इस कारोबार से मजबूत होता है। तो उनके पास ये ऑप्शन नहीं होती कि वो अपनी, मतलब मिसाल के तौर पर आप अपने अब्बा के कारोबार में हैं, आपके भाई आपके साथ हैं, बुरा वक्त आ गया है, ये आपके पास ऑप्शन नहीं होगी कि आप बुरे वक्त में उनको छोड़ के कहीं चले जाएं, ये बड़ा मुश्किल होगा। लिहाजा फैमिली बिजनेस के अंदर जो आपकी स्ट्रेंथ होती है फैमिली रिलेशनशिप्स की, वो चैलेंजिंग टाइम में आपको इंटीग्रेटेड रखने में अपना एक रोल प्ले करती है। फिर चैलेंजिंग टाइम्स की अगर हम बात करें या बिजनेस के फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स की हम बात करें, तो फैमिली मेंबर होने की हैसियत से इसका इम्कान बहुत ज़्यादा होता है कि आप कुछ वक्त के लिए अपने फाइनेंशियल बेनिफिट्स को सेक्रीफाइस कर दें। मतलब मिसाल के तौर पर अगर आप किसी जगह पे एम्प्लॉई हैं या मुलाजिम हैं, तो आप कहेंगे जनाब मैं अपने आधी तनख्वाह क्यों लूँ इस महीने में, मैं अपने बोनस या अपने इंक्रीमेंट पे इंक्रीमेंट को क्यों कुर्बान करूं। लेकिन जब आप उस बिजनेस के मालिक होंगे और फैमिली मेंबर भी होंगे, तो आप कहेंगे यार आज अगर हम कुर्बानी देंगे ना अपने बिजनेस के अंदर, तनख्वाह कम ले लेंगे या फाइनेंशियल बेनिफिट्स को सेक्रीफाइस करेंगे, तो कल को ये हमें ही रिटर्न करेगा। लिहाजा फैमिली बिजनेस के अंदर फाइनेंशियल सेक्रीफाइस के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। अच्छा, उसके बाद जो फैमिली बिजनेसेस होते हैं आम तौर पर उनके उनकी जो डिस्टिंक्शन होती है दूसरे बिजनेसेस पे वही होती है कि यार this is owned by a family, इसको एक फैमिली ऑन कर रही है, तो ये एक स्ट्रेंथन्ड बिजनेस है। इवन हमारे इर्द गिर्द भी अगर आप वो कारोबार आइडेंटिफाई कर लें जिन जो कि फैमिलीज रन कर रही हैं, तो आप देखेंगे कि वो डिस्टिंग्विश्ड होते हैं compare to the other businesses. अच्छा, उसके बाद जो फैमिली बिजनेसेस होते हैं उनके बारे में लिटरेचर हमें ये गाइड करता है, प्रैक्टिस से भी हम ये लर्न कर सकते हैं कि वो अपनी कम्युनिटीज़ के लिए आम तौर पे बड़ा हाई कंसर्न रखते हैं और फैमिली बिजनेस होने की वजह से वहाँ पर एक फैमिली का माहौल होता है और उस माहौल की वजह से जो नॉन फैमिली एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी सर्टनली बेनिफिट्स और एडवांटेजेस मिलते हैं। अच्छा, उसके बाद आप लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग हॉल के लिए प्लान कर सकते हैं। देखिए ना, फैमिली की टाई ऐसी है कि वो जल्दी खुलेगी नहीं और आपके पास फैमिली में ज़्यादातर अपनी टाई खोलने का कोई चांस भी नहीं होता है, लिहाजा फैमिली के अंदर लंबे अरसे तक प्लानिंग करना आसान होता है। फिर उसके बाद फैमिली बिजनेस होने की वजह से ये लिटरेचर हमें बताता है और ये हमें प्रैक्टिस भी गाइड करती है कि फैमिली बिजनेसेस में आम तौर पर क्वालिटी और वैल्यू दूसरे बिजनेसेस की निस्बत बेहतर होती है। अच्छा, अब ये जितने भी एडवांटेजेस मैंने आपको बताए हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर फैमिली बिजनेस के अंदर ये मौजूद हों, कहीं इनमें से कुछ मौजूद होंगे, कहीं सारे मौजूद होंगे, लेकिन इन, उनकी इंटेंसिटी दूसरों से डिफरेंट होगी। ये बात आपको याद रखना। अच्छा, अब कुछ और बातें ये हैं, ये आपको ये भी याद रखना है कि फैमिली में होने की वजह से आपकी कामयाबी के लिए जो मोटिवेशन है वो हाई होती है, क्योंकि आपको पता होता है कि अगर हम कामयाब होंगे तो हम सबको इसके अंदर बेनिफिट और फलाह मिलेगी। अच्छा, उसके बाद फैमिली बिजनेस के अंदर ये होता है कि आप बिजनेस को चूंकि वाइड नेटवर्क होता है, सारे लोगों का नेटवर्क रोल प्ले कर रहा होता है, तो बिजनेस की प्रमोशन निस्बतन आसान होती है। अच्छा, उसके बाद ये होता है कि आपकी जो मतलब ओवरऑल कहते हैं कि दो सिनारियोस एग्जिस्ट कर सकते हैं फैमिली बिजनेस के अंदर। एक ये कि कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा हो जाएं, दूसरा ये कि बहुत हारमनी हो, और जब हारमनी हो तो उससे ज़्यादा आइडियल चीज़ फैमिली बिजनेसेस के अंदर कोई नहीं होती है। अच्छा, उसके बाद एक बहुत अहम चीज़ आपको याद रखनी है, फैमिली बिजनेसेस के अंदर आमतौर पे कंट्रोलिंग कॉस्ट बड़ी लो होती है।
ये कंट्रोलिंग कॉस्ट जनाब क्या होती है, इसको मैनेजमेंट कॉस्ट भी कहते हैं। देखिए, आप एक बिजनेस में हैं, आप हैं, आपका बेटा है या आपके वालिद हैं या आपके भाई हैं, तो आम तौर पे जो कंट्रोल करना है, एक दूसरे को मैनेज करना है, वो हाई अमाउंट ऑफ ट्रस्ट की वजह से कम होता है। तो ये भी कुछ एडिशनल बेनिफिट्स हैं जो कि फैमिली बिजनेस में आप इंजॉय कर सकते हैं और ये आपके लिए कुछ रीजंस बन सकती हैं अपने पेरेंट्स के बिजनेस को ज्वाइन करने के हवाले से या उसमें काम करने के हवाले से। Thank you very much.